इस वीडियो में हम देखेंगे कि Python operators क्या होते हैं, हम देखेंगे कितने टाइप्स के operators होते हैं, एग्जांपल्स भी देखेंगे। शुरू करते हैं। देखिए, Python operators हमारे बेसिकली ऑपरेशंस होते हैं जो हम वेरिएबल्स और उनकी वैल्यूज़ पे परफॉर्म करते हैं। जैसे कि हमें दो वेरिएबल्स वैल्यू को ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है, उनका मॉड निकालना है, बिट वैल्यूज़, बाइनरी वैल्यूज़ पे काम करना है, दो वेरिएबल वैल्यूज़ में से सबसे बड़ा वैल्यू निकालना है, सबसे कम वैल्यू निकालना है, एक वेरिएबल वैल्यू को दूसरे वेरिएबल में साइन करना है, ये सब हम Python ऑपरेटर से कर सकते हैं। तो हम सारे operators देखेंगे बारी बारी से। सबसे पहले आ गया हमारी Arithmetic Operators. ये क्या होता है? Arithmetic operators arithmetic operations perform करने के लिए होता है, जैसे कि एडिशन हो गया, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, मॉड्यूलस, ये सारे operators हमें प्रोवाइड किए गए हैं Python द्वारा। ठीक है, हम इसको देखते हैं एग्जाम्पल। पाईचार्म पे नया प्रोजेक्ट, फाइल पे गए, न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट किया, क्रिएट किया, यहाँ पे लिख देते हैं Python operators Hindi. Okay, create पे क्लिक किया, न्यू विंडो। अब देखिए पहला प्रोजेक्ट क्रिएट करते राइट क्लिक किया मैंने, Python फाइल क्लिक किया, एंटर प्रेस करूंगा तो ये demo dot P Y Python file बन जाएगी। सो हम देखते हैं सबसे पहले Arithmetic Operators in Python. ठीक है, तो एक वैल्यू लेते हैं ए, हमने टेन असाइन किया उस वेरिएबल वैल्यू में, बी लेते हैं सिक्स, बी लेते हैं सिक्स। ठीक है, अब सबसे पहले यूज़ करते हैं ऐड, इसको ऐड कर देते हैं, हमारा ऐड अरिथमेटिक ऑपरेटर हो गया ये। उसके बाद हम क्या करते हैं, ये ऐड हो गया, इसको हम अब इसको बस हमको कुछ नहीं करना है, ये मैं आसानी से बता रहा हूँ, इसमें माइनस कर दीजिए, ये आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई असाइनमेंट हो गया, ये डिवाइड हो गया और ये मॉड हो गया। मॉड में आपको पता है ना, रिजल्ट में रिमाइंडर आता है। अब मैं जब इनको प्रिंट करूँगा तो हमारे सारे Arithmetic Operators का रिजल्ट ये दिखा देगा। हमें रन किया, देखिए दोनों को ऐड किया तो सिक्सटीन आ गया, माइनस किया तो दस माइनस छः चार होता है, मल्टीप्लाई किया तो साठ हो गया, डिवाइड किया तो ये आ गया और मॉड्यूलस में उसका मॉड आ गया। देखिए, तो ये हमने arithmetic operators in Python complete कर लिया है। आगे हम देखेंगे Assignment Operators. ये रहा हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर, जैसे कि इसका नाम है असाइनमेंट, ये हमारा काम आता है वैल्यूज असाइन करने के लिए वेरिएबल्स में। ठीक है, इसके लिए हमारे पास Assignment Operators है, ऐड असाइनमेंट है, सब्ट्रैक्ट असाइनमेंट ऑपरेटर है। हम देखते हैं क्या होता है, एग्जाम्पल से समझेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा। देखिए सेकंड क्रिएट करते हैं, राइट क्लिक न्यू, डेमो टू में क्रिएट कर देता हूँ। इसमें हम हमारा सिर्फ प्रोग्राम्स होंगे किसके, सिर्फ Assignment Operators in Python के। अब हम गए यहाँ पे, मैंने एक वेरिएबल लिया, मैंने उसको प्रिंट कर दिया। ठीक है जी, तो ये हमारा हो गया असाइनमेंट ऑपरेटर, सीधा हमने असाइन किया और हो गया। ठीक है, अब अगला हम करेंगे ऐड असाइनमेंट। कैसे, A plus is equal to five और इसको प्रिंट कर देंगे। इसका क्या मतलब हुआ, ऐड असाइनमेंट, ऐड असाइनमेंट मतलब A plus is equal to five का मतलब है A is equal to A plus five, मतलब रिजल्ट हमारा जो एडिशन का था वो ए के अंदर ही स्टोर हो गया और हमने यहाँ पे दिखा दिया है। इसी तरीके से सिर्फ आपको प्लस चेंज करना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे करा चेंज, अब मुझे माइनस करना है, मैंने माइनस कर दिया पूरी वैल्यू से, तीन माइनस कर दिए, चलो ए माइनस थ्री लिख दिया यहाँ पे, क्यों? क्योंकि मैंने ऊपर भी दिखाया था। A minus is equal to three का मतलब होता है A is equal to A minus three. इसी प्रकार से हम इंटू किया मैंने तो A is equal to A into five कर दिया, इंटू फाइव कर दिया, या इसको आसानी कर, आसान करने के लिए टू कर देते हैं। ये हो गया जी हमारा assignment operators in Python. Right click करके रन करता हूँ, मैंने रन किया, पहला वैल्यू आएगा टेन, फिर ऐड कर देंगे पाँच पंद्रह, पंद्रह वाली वैल्यू में तीन माइनस करेंगे तो बारह हो जाएगा। देखिए दस किया, पाँच ऐड किया तो पंद्रह हो गया, पंद्रह में से ये तीन माइनस किया, A minus is equal to three तो बारह हो गया, बारह में दो को इंटू कर दिया, ये रहा, तो चौबीस हो गया रिजल्ट। तो ये हमारा हो गया Assignment Operators in Python. अब अगला हमारा आएगा logical operators in Python. Logical operators basically हमारे कंडीशनल स्टेटमेंट्स को कंबाइन करता है। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब अगर आपको किसी वेरिएबल वैल्यू चेक करना है कि वो, जैसे वेरिएबल वैल्यू टेन है आपकी, आपको चेक करना है एक ही स्टेटमेंट में कि वो पाँच से बड़ी है या बीस से कम है, तो आप इसके थ्रू चेक कर सकते हैं। मतलब अगर दोनों वैल्यू सही हुई, मतलब रिजल्ट आपका टू आएगा, अगर दोनों वैल्यूज एंड ऑपरेटर के लेफ्ट और राइट पे दोनों वैल्यूज वो ट्रू है। और ऑपरेटर में अगर लेफ्ट और राइट पे दोनों में से कोई एक भी वैल्यू ट्रू है तो उसका रिजल्ट ट्रू आएगा। और नॉट का मतलब तो नेगेशन होता है, मतलब अगर वो फॉल्स रिटर्न करेगा तो आपका आउटपुट आएगा ट्रू। देखते हैं एग्जाम्पल में, right click new demo three press enter, ये हमारा आ गया। ठीक है जी, हमने मैंने किया ए इज इक्वल टू टेन मैंने कहा था पहले। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले करूँगा अपना एंड ऑपरेटर का। कैसे? अब मैं एंड के लेफ्ट और राइट में कंडीशंस लगाऊंगा। मैंने वेरिएबल ले लिया रिजल्ट आर ई एस। अब मैंने दिखाया क्या ए हमारा पाँच से बड़ा है, बिल्कुल है, और एंड ऑपरेटर में लगा दिया क्या ए हमारा बीस से छोटा है, बिल्कुल है। ए हमारा दस है तो वो पाँच से बड़ा ही हुआ और बीस से छोटा ही हुआ, तो ये रिजल्ट हमारा ट्रू आएगा। ठीक है जी, मैंने राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करते ही हमारा आ गया ट्रू। देखिए अब मैं इसी तरीके से और ऑपरेटर भी चलाऊंगा। और में क्या होगा, सबसे पहले तो ये और चेंज होगा, ठीक है ना। और इसमें हम चेक कर देते हैं, हमें कोई एक सही होनी चाहिए वैल्यू, तो हमने ए क्या पाँच से कम है, नहीं है, गलत हो गया ये फॉल्स। और ए क्या हमारा आठ से बड़ा है, बिल्कुल है, तो मतलब एक कंडीशन तो हमारी ट्रू होगी। ए हमारा आठ से बड़ा ही है क्योंकि ए दस है, मतलब एक कंडीशन ट्रू होगी ये वाली, मतलब हमारा आउटपुट ट्रू आएगा। राइट क्लिक रन, देखिए हमारा फिर से यहाँ पे ट्रू आ गया। अब आखिरी में हमारा आएगा नॉट ऑपरेटर।
नॉट ऑपरेटर हमारा क्या करता है जी, ये हमारा आर ई एस मैंने फिर से ले लिया, ये नॉट यूज़ किया, मैंने इसमें चेक कर दिया ए ग्रेटर देन फाइव है एंड ए लेस देन ट्वेंटी है, जो हमने यही किया था, यही मैंने यहाँ पे फिट कर दिया। अब इसका रिजल्ट तो ट्रू आया था, आपको याद होगा, सबसे पहले ट्रू, लेकिन हमने यहाँ पे नॉट लगा दिया तो अब इसका रिजल्ट हो जाएगा फॉल्स। नॉट का मतलब होता है ऑपोजिट, रिवर्स कर देना। अब देखिए बिल्कुल आखिरी में फॉल्स लिखा होगा, ठीक है ना। हमने बस ये पहली वाली वैल्यू को उठाया और उस पर नॉट लगा दिया, तो यहाँ पे तो ट्रू आ गया था, तो मतलब यहाँ पे फॉल्स आ गया नीचे। तो ये थे हमारे लॉजिकल Operators इन Python. आगे चलते हैं। अब आगे जी हमारे Identity Operators. आपको ये बेसिकली ऑब्जेक्ट पे काम करता है, ये ऑब्जेक्ट को कंपेयर करता है। अगर ऑब्जेक्ट, दोनों ऑब्जेक्ट सेम मेमोरी लोकेशन के हैं तो ये वो ये वही चेक करता है, ठीक है। अगर आपके दोनों वेरिएबल सेम ऑब्जेक्ट पे पॉइंट कर रहे हैं, सेम मेमोरी लोकेशन पे पॉइंट कर रहे हैं, तो ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करेगा। और इज नॉट में ऑपोजिट होता है, अगर बहुत, अगर दोनों वेरिएबल्स डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स पे पॉइंट कर रहे हैं तो वो ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करेगा। तो देखते हैं इज और इज नॉट एग्जाम्पल के साथ। क्रिएट करते हैं न्यू फाइल, डेमो, डेमो चार मैंने क्रिएट कर दिया, डेमो फोर। इसमें हमारा होगा Identity Operators. ये देखिए हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया। अब मैं यही ऑब्जेक्ट दोबारा क्रिएट कर दूंगा, देखिए हाँ बी नाम से। अब सी में क्या करेंगे हम, वैल्यू असाइन कर देंगे ए की, ए ऑब्जेक्ट की। अब इज ऑपरेटर यूज़ करते हैं। पहले मैं चेक करूंगा इज ऑपरेटर से कि ए और सी का मेमोरी लोकेशन ये सेम ऑब्जेक्ट्स हैं कि नहीं। मैंने राइट क्लिक किया, रन डेमो फॉर, देखिए ट्रू आ गया क्योंकि हमने इसको असाइन कर दिया था, तो ये सेम मेमोरी, तो ये सेम ऑब्जेक्ट कंसीडर किया। अब क्या करते हैं, नॉट इज नॉट यूज़ करते हैं, सेम पे यूज़ करके देखते हैं, क्योंकि दोनों इक्वल है तो यहाँ पे फॉल्स ही आएगा, फिर भी चेक कर लेते हैं एक बार। Is not C, right click किया मैंने, डेमो फोर, अब देखिए यहाँ फॉल्स आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इज नॉट का मतलब ऑपोजिट होता है। अगर दोनों ऑब्जेक्ट डिफरेंट लोकेशंस के होते, दोनों डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स होते तो यहाँ पे ट्रू आता, लेकिन यहाँ पे हमारा ए और सी हमने यहाँ साइन कर दिया तो दोनों एक ही ऑब्जेक्ट हो गया, इसलिए यहाँ पे ये फॉल्स आ गया। अब इज नॉट को दोबारा चेक करते हैं किसी और वैल्यू से। देखिए ए इज नॉट बी कर देते हैं। अब ए और बी कंटेंट सेम है अंदर, लेकिन दोनों है तो अलग ऑब्जेक्ट्स, तो यहाँ पे ट्रू आ जाएगा। नॉट ही है मतलब दोनों अलग हैं तो मतलब ट्रू दिखाएगा यहाँ पे। देखिए ट्रू आ गया। तो ये हमने यहाँ पे इज और इज नॉट के बारे में समझा कि ये ऑब्जेक्ट्स वैल्यू सेम है फिर भी दोनों डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स है, लेकिन अगर हम असाइन कर देंगे दूसरे ऑब्जेक्ट पे तो वो सेम ऑब्जेक्ट और सेम मेमोरी लोकेशन पॉइंट करेगा। नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट आ गया हमारा Membership Operators. इसका मतलब होता है हम कोई मेंबरशिप चेक करते हैं डेटा स्ट्रक्चर में। दैट इज़ मेंबरशिप का मतलब हो गया जैसे कि डेटा स्ट्रक्चर में हम चेक करते हैं डेटा स्ट्रक्चर जैसे टपल, स्ट्रिंग, डिक्शनरी हो गया हमारा। तो इसके दो operators है, इन और नॉट इन। अगर वेरिएबल लिस्ट के अंदर है, डिक्शनरी, स्ट्रिंग, डेटा स्ट्रक्चर के अंदर है तो ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करेगा। वही नॉट इन में ऑपोजिट होता है, अगर वेरिएबल डिक्शनरी या स्ट्रिंग या हमारे डेटा स्ट्रक्चर में नहीं है तो वो ट्रू रिटर्न करेगा, एल्स वो फॉल्स रिटर्न करेगा। देखते हैं एग्जाम्पल। राइट क्लिक, नया किया हमने, डेमो फाइव, प्रेस एंटर। जी, अब हमारा आ गया Membership Operators. हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, अब हम चेक करेंगे इन ऑपरेटर। हम कोई भी एक वैल्यू चेक कर लेते हैं इसमें, क्या अमित वर्ड है ए के अंदर, इन ऑपरेटर यूज़ कर रहा है, अगर होगा तो ट्रू रिटर्न कर देगा। राइट क्लिक करते हैं, डेमो फाइव, ट्रू, ठीक है जी, ट्रू रिटर्न हो गया। उसके बाद हम नॉट इन चेक करते हैं। अब मैं इसके अंदर कोई ऐसी वैल्यू डालूंगा जो इसमें नहीं है, मतलब चलो जैसे हम स्टीव ऐड कर दिया मैंने, स्टीव इन ए के अंदर तो है नहीं, मतलब ये जब मैं नॉट इन यूज़ करूँगा तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, क्योंकि है ही नहीं तो मतलब ट्रू है नॉट इन के हिसाब से, ठीक है, ट्रू हो गया ये। क्योंकि नॉट इन ऑपोजिट है, अगर हम कोई वैल्यू इसके अंदर पहले से है वो मैंने चेक की नॉट इन ए में, जैसे मैं जॉन चेक करता हूँ चलो, तो ये फॉल्स रिटर्न करेगा क्योंकि ये तो ऑलरेडी इसके अंदर है, और नॉट इन का मतलब होता है नहीं है तो ट्रू रिटर्न करो, तो ये तो है वैल्यू अंदर तो ये फॉल्स रिटर्न कर देगा। देखिए फॉल्स रिटर्न कर दिया। आगे चलते हैं बिटवाइज पे। हमारे आगे bitwise operators, bitwise operators हमारे बाइनरी नंबर्स को बिट बाय बिट एक एक बिट करके चेक करते हैं ऑपरेंड्स पे। ओके, इसके हमारे छह तरह के binary and, binary और, बाइनरी एक्सॉर एंड बाइनरी नॉट। इसके अलावा binary left shift and binary right shift भी है ये। बाइनरी एंड हमारा एंड ऑपरेटर की तरह ही काम करता है, अगर हर एक बिट एक है मतलब ट्रू है तो रिजल्ट ट्रू होगा। ओके, बाइनरी और में अगर कोई भी एक बिट, अगर कोई भी एक बिट वन हुआ तो रिजल्ट वन आएगा, ठीक है। एक्सॉर में क्या होता है, अगर हमारा दोनों ऑपरेंड में से कोई एक भी वन है वो हर एक बिट को वन सेट कर देगा। बाइनरी नॉट का मतलब नेगेट होता है, वन का जीरो, जीरो का वन, मतलब ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू कर देता है वो। बाइनरी लेफ्ट शिफ्ट में वो लेफ्ट ऑपरेंट वैल्यू को शिफ्ट करता है by the number of bytes in the right operand, और जो लेफ्ट मोड बिट्स होते हैं वो क्योंकि मूव करेंगे तो वो फॉल होते रहते हैं, मतलब वो निकलते रहते हैं। राइट शिफ्ट में वैसा ही होता है बिल्कुल, इसमें जो राइट मोस्ट बिट्स होते हैं वो शिफ्ट होते हैं तो स्पेस बनाने के लिए वो फॉल ऑफ हो जाते हैं, ठीक है। अभी हम इसको एग्जांपल देखेंगे तो ये अच्छे से समझ आएगा, देखते हैं। यहाँ पे हम गए, राइट क्लिक, मैंने ये डेमो सिक्स क्रिएट किया, क्यों? क्योंकि मुझे बिटवाइज के प्रोग्राम रन करने थे।
ठीक है जी, ये मैंने किया। अब हम क्या करते हैं बिट वाइज में, सबसे पहले तो दो वैल्यूज़ ले लेते हैं। सबसे पहले तो ए ले लेते हैं वैल्यू, उसमें हम एक डेसिमल ऐड कर देते हैं जिसका है 18, बी को कर देते हैं 11। चलो अब हमारा 18 का बाइनरी वैल्यू क्या होता है वो लिख देते हैं यहाँ पे ताकि आसान रहे हमारे लिए। 18 is equal to 0001, binary तो पता आपका 0 और 1 के फॉर्म में होते हैं। अब 11 क्या होता है हमारा, 11 क्या होता है, 0000 और 1011। अब हम एक वेरिएबल ले लेते हैं रिजल्ट के लिए, उसको उसको ज़ीरो असाइन कर दिया। अब चलते हैं जी सबसे पहले बिटवाइज एंड ऑपरेटर पे। ये हमारा क्या करता है, मैंने बताया था ये एंड ऑपरेटर यूज़ करके हर एक बिट को वन असाइन कर देगा अगर अगर दोनों बिट वन है। मतलब यहाँ पे देखिए ये दोनों बिट कंपेयर होंगे, जहाँ पे दोनों में वन है ये वन डाल देगा, बाकियों में ज़ीरो कर देगा। ये मैंने किया ए एंड बी, एंड ये ऑपरेटर यूज़ होता है बिटवाइज एंड के लिए। मैंने इसको प्रिंट किया रिजल्ट, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। राइट क्लिक किया, टू आ गया हमारा रिजल्ट। हम गए बिटवाइज और में, मैं इसी को दिखा देता हूँ। देखिए मैंने और किया इसको और यहाँ पे ऑपरेटर, यहाँ पे अब पाइप साइन होता है और ये और होता है। अब हम दोनों में और लगाएंगे, इन दोनों में 18 और 11 पे। उससे क्या होगा, उसको लगाने से क्या होगा, हर एक बिट को वन दिखा देगा अगर any of the two bits are one. मतलब जैसे यहाँ पे ज़ीरो और वन है, यहाँ पे ज़ीरो और वन है तो ये आउटपुट में वन दिखाएगा, यहाँ पे वन और वन है तो वन तो दिखाएगा ही, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो है तो ज़ीरो ही दिखाएगा, यहाँ पे ज़ीरो वन है तो नीचे वन आ जाएगा। ठीक है, ऐसे करके इसका आउटपुट देखते हैं। राइट क्लिक करके आउटपुट हमारा आएगा डेसिमल फॉर्म में, 27 आ गया। अब चलते हैं जी हमारे एक्सॉर पे। एक्सॉर क्या है हमारा, एक्सॉर इसी तरीके से देखते हैं, हमारा आ गया एक्सॉर। इसके लिए ऑपरेटर हमारा यूज़ होता है। ठीक है, एक्सॉर में क्या होगा, ईच बिट को वन असाइन कर देगा अगर कोई एक वन है। ठीक है, मैं इसको रन करता हूँ, देखिए 25 आ गया। मतलब हर एक बिट को वन असाइन कर देगा अगर अगर सिर्फ एक उनमें से वन है, ट्रू है मतलब। ठीक है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट हमारा आ गया bitwise not operator. Not का मतलब नेगेशन होता है, तो मैं अगर बिटवाइज नॉट लिखूं तो जी इसमें आएगा हमारा R E S is equal to, ये मैंने नेगेशन का साइन लगा दिया और ए कर दिया, मतलब ये ए को हमारा नेगेट कर देगा, 18 को हमारा नेगेट करके आउटपुट दिखा देगा। राइट क्लिक डेमो सिक्स, देखिए इसने माइनस नाइनटीन दिखा दिया। अब हम चलते हैं जी मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे लेफ्ट शिफ्ट और राइट शिफ्ट वाले पे। ठीक है जी, ये मैंने आर ई एस लिया, इसके अंदर मैंने क्या किया, ए था हमारा, ए को मैंने शिफ्ट किया लेफ्ट, ये ए था हमारा, इसको मैंने लेफ्ट शिफ्ट किया एक एक बिट करके तीन बार शिफ्ट किया। कैसे, ये देखिए मैंने ऑपरेटर लिख दिया लेफ्ट शिफ्ट का, तीन मतलब तीन बार शिफ्ट किया। By the number of bits in the right operand, मतलब राइट ऑपरेंट में वो जितने नंबर्स होंगे उतनी बार वो शिफ्ट होगा, तीन बार वो लेफ्ट शिफ्ट होगा अब ये। ठीक है, मैं इसको जब प्रिंट करूँगा तो इसका आउटपुट मैं अभी दिखाता हूँ, फिर इसका मैं आपको इलस्ट्रेशन भी दिखाता हूँ। मैंने तीन बार शिफ्ट किया और ये आउटपुट आ गया जी हमारा 144। अब कैसे आया, देखिए हमारा 18 था, आपको याद होगा वैल्यू ए में था वो, एक्स में नहीं था, ए में था हमारा 18, ठीक है ना। 18 हमारा बाइनरी में वैल्यू ये थी, मैंने दिखाया। उसके बाद ये तीन बार शिफ्ट हुआ तो ये थी हमारी वैल्यू बाइनरी, तीन बार लेफ्ट शिफ्ट होगा, मतलब वन पहले यहाँ था, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा। मतलब देखिए वन पहले यहाँ था, एक बार शिफ्ट हुआ तो यहाँ आ गया, अगली बार शिफ्ट हुआ तो वन वहाँ यहाँ आ गया, और अगली बार किया तो यहाँ आ गया, मतलब लेफ्ट होता गया और लेफ्ट वाले डिजिट था वो गिरते गए, ठीक है। अब आप सोचेंगे राइट में भी तो वेकेंट हो जाएगा, जब लेफ्ट शिफ्ट करेंगे राइट वाले हमारे जीरो फिल हो जाएंगे। यही मतलब होता है बाइनरी लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर का। अब तीन बार शिफ्ट करने के बाद ये हमारा आउटपुट है जी। आउटपुट जब अब इसको डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो एक सौ चौवालीस आएगा, वन फोर्टी फोर। यही हमने शो किया है बस। इन द सेम वे जब हम इसी तरीके से हम जब राइट शिफ्ट करेंगे तो उसका वही होगा, राइट में शिफ्ट होगा, जो आपके राइट में ऑपरेंड्स हैं उसके अकॉर्डिंग शिफ्ट होगा। मतलब आपके अगर राइट में टू है तो वो दो बार शिफ्ट होगा, ठीक है ना। देखिए शिफ्ट टू टाइम्स होगा यहाँ पे, अगर मैंने टू कर दिया, एक मिनट, मैंने इसको टू टाइम शिफ्ट कर दिया, राइट राइट ऑपरेटर ये है, बाइनरी राइट शिफ्ट, देखिए टू टाइम्स किया तो फोर आ गया हमारा आउटपुट, ठीक है जी। इसको हम अगर जब हम थ्री करेंगे तो थ्री टाइम्स हो जाएगा, करके देखते हैं। देखिए थ्री टाइम्स किया तो ये थ्री टाइम्स हो गया, फिर टू आ गया। आप इसको चेक कर सकते हैं जैसे मैंने पहले बताया इलस्ट्रेशन में, ये थी इलस्ट्रेशन। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कैसे हम आसानी से Python operators पे काम कर सकते हैं। हमने तकरीबन सारे Python operators देखे इसमें। उसके बाद हमने Bitwise Operators भी देखा। ये हमारा बाइनरी लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर था, इसी के अकॉर्डिंग राइट शिफ्ट भी काम करता है, वो सिर्फ राइट में शिफ्ट कर देता है। तो दोस्तों धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।